हेलो फ्रेंड्स वेलकम टू लिव ब्यूटिफुल लाइफ दोस्तों आज हम लोग डेमो देने वाले हैं गोप्रो हीरो टेन ब्लेक का तो कैसा इसका रिजुलेशन है कैसा वीडियो स्टेबलेशन है और कैसा फूटेज आ रहा है दोस्तों मैं आपको लाइब आज डेमो कि अगया दोस्तों यह दसे और गोपो शाइट से मैं मंगळा था तो गोप्रो वालोंने यह पेकेजन करके दिया है ग्यूतना अलक है यहां पिछ लेंज्व होने का चांसस नहीं है और उसके अंदर है यहां पर पूप ड़र टेन हैं प्रेटे मज्च एक्साइटेड हैं पलगे देखिए को दो दो झाता है कि वंटल के सामके जाए तो तो मैंने ओंडिर यूद्धा पूलोगा था क्योंकि मैerdा बंदल रहे मेरे पास तो इसके लिए मैंने यह जो मंगाया था इसमें ऑनली गोप्रो है और इसके साथ यह सेंडेस का 32GB मेमोरी काड़ दे रहा है जो कि आप लगा सकते हो इसमें तो चलिए इसको ओपन करते हैं कि वाँ इसके सड़िशन जाले का तो आप है अगया नहीं अवह हैं और इस उगा पEMएोस्तवства जास 바로 कि वाँ है Hemmajima रहारे घडेकर करूद्यव स초 ज zeदीव हैं यह जब है भज़ मेरे हैं आप दो ्ट ईस तो दोस्तों आप अगर गोप्रो 10 खरीदना चाहते हो तो यह गोप्रो साइट में अवेलेबल है और यह दो टाइप पे अवेलेबल है जैसे कि आप अगर इसका सब्सक्रिप्शन और मांट सब लेना चाहते हो तो इसका प्रीमियम बंडल के साथ आएगा और आप अउनली ग गोप्रो भी मिलेगा तो पर निया हुए जैकल की मेरा बहुत सारा मांट्स हैं इर्हाई कि यहां पिर्फेसर के तरह प्रेमरा दिया हुआ और इसका जो बडियो का जो फ्रेम रेट है वह 5.43 के आब 60 फ्रेम पर सेकेंड एपिएस में चला सकते हैं फिर 4K 120 fps में चला सकते हैं और 2.7 के 240 fps में है वाटर रेजिस्टन्स जो है 33 feet 10 meter अंदर वाटर के अंदर आप सूट कर सकते हो इसमें voice control दिया हुआ है फिर इसमें 8X में slow motion दिया हुआ है और फिर आप देख सकते हो 1080 में आप live streaming कर सकते हो आपका YouTube हुआ Facebook हुआ उसमें आप live streaming कर सकते हो फिर इसमें time graph 3.0 दिया हुआ है फिर super photo plus HDR and raw photos दिया हुआ है फिर uploads automatically to the cloud दोस्तों अगर आपका gopro subscription है तो आप automatically आपका जितना सारा videos और photos ये gopro का cloud में चला जाएगा उसके बाद webcam mode दिया हुआ है फिर mode ready दिया हुआ है इसमें बहुत type का mode आता है दोस्तों जैसे media mode और फिर इसका inbuilt light mode या 360 mode आता है तो आप कोई भी mode लगा के आप कर सकते हो और इसमें hyper smooth 4.0 दिया हुआ है और इसमें gopro का एक खासियत है दोस्तों gopro 9 जो पहले आया हुआ था उसका प्रोसेसर था GP1 प्रोसेसर दोस्तों और आगे का जितना सारा भी gopro है वह सारे गोप्रो का प्रोसेसर GP1 था बट गोप्रो 10 में यह थासियत है कि इसका जो प्रोसेसर है यह चेंज किया हुआ है और इसका जो अभी का प्रोसेसर है GP2 processor है जो कि बहुत ही fast है दोस्तों और बहुत ही smooth है तो इसको open करते हैं और देखते हैं कैसा है यहां पर attack lens देख सेखते हैं 23 megapixel दिया हुआ है 5.3K 60fps 4K 120fps 33 feet 10 meter and GP2 processor तो दोस्तों देखिए अंदर का packaging कैसा है यहां पर gopro का black cover का case दिया हुआ है premium case है दोस्तों यहां पर gopro का logo दिया हुआ है और चलिए खोल के देखते हैं कैसा है यहां पर दिया हुआ है क्विक सेट गाइट है दोस्तों कैसे आप connect कर सकते हो अपने phone पे और cloud पे कैसे connect कर सकते हो और इसके अंदर अभी एक data cable दिया हुआ है जिसको इसको connect करके आप अपने phone पे या laptop में data ले सकते हो या फिर चार्ज कर सकते हो और एक यह माउंट दिया हुआ है जो एक basic माउंट है और इसमें एक screw दिया हुआ है जिसको लगा सकते हो आप इसमें और उसके साथ यह battery दिया हुआ है यह गोप्रो का original battery है और डिफ्रेंट डिफ्रेंट वर्षन गोप्रो का जो है गोप्रो 9 और गोप्रो 10 यह दोनों में सेम ही battery यूच होता है दोस्तों अब भी आते हैं गोप्रो पे और उसको खोलते हैं और दोस्तों इसको open करते ही camera touchscreen में ऐसा लिखा हुआ रहता है यूर camera must be updated before you can use it जिसका मतलब है camera use करने से पहले आपको camera upgrade करना रहता है ताकि गोप्रो का जो latest firmware है वो सही से update हो सके और आपका camera सही से चले जो कि आगे वीडियो में हम लोग किये करने वाले हैं और इसमें front और side में blue color में GoPro का logo है यह design GoPro 10 में नया आया है दोस्तों जो कि GoPro 9 में नहीं था और यह नीचे में folding fingers दिया हुआ है दोस्तों यह नीचे इसका speaker है दोस्तों और front में यह removable lens है जिसको आप remove करके दूसरा lens जैसे की max lens mod भी लगा सकते हैं तो चलिए मैं इसको mount पर लगाता हूं और आपको दिखाता हूं और इसके बाद हम लोग बाहर जाके कुछ-कुछ footage लेंगे और आपको दिखाएंगे कैसा लग रहा है आप comment section में जरूर बताएगा तो चलिए दोस्तों इसमें अभी इसका memory cards और battery लगाते हैं यह ऐसे side में इसका battery panel है दोस्तों जिसको open करना रहता है और open करने के बाद मैं यहां पर अभी battery insert करूंगा और इसको ध्यान से करना रहता है दोस्तों और यह उपर जो है उसको पकड़के खिचना रहता है और यह battery डालने के बाद इसको ऐसे lock करना रहता है तो दोस्तों अभी हम लोग का battery लग गया है अभी यह उपर का जो seal है इस memory card है दोस्तों क्योंकि मैं इसको लगाना भूल गया था अभी मैं battery निकल रहा हूं इसमें memory card थ्यान से डालना पड़ता है और अभी यह memory slots डालने के बाद मैं अभी battery को अंदर पिर डाल रहा हूं और यह मेरा battery ठीक से लग गया है इसको ठीक से lock कर देते हैं दोस्तों unboxing तो हो गया अभी चलिए इसको mobile के साथ connect करते हैं GoPro में usually क्या होता है दोस्तों एक quick app करके आता है जो GoPro का original app है और इसको अपने mobile में install करना रहता है और install करने के बाद इसको Bluetooth से connect करके आप GoPro का जो upgrade रहता है वो upgrade आप mobile के उत्रों से कर सकते हैं तो दोस्तों अभी GoPro Hero 10 का unboxing हो गया है और अभी बाहत चलके एक demo देखते हैं तो दोस्तों अभी जो हम लोग ले रहे हैं वो video का resolution है 5.3K 60fps एंड linear mode में है तो आप देख सकते हैं कैसा आ रहा है video footage अभी में ले रहा हूं दोस्तों 4K में 60fps है और linear mode में है तो आप देख सकते हैं इसका footage कैसा आ रहा है और यहां पर मैं sound के लिए कुछ भी use नहीं किया हूं मतलब कोई भी microphone यूज नहीं किया हूं यह गोप्रो का inbuilt microphone है जो कि मैं आपको live footage footage शूट करके आपको दिखा रहा हूं तो दोस्तों अभी आप लोग जो वीडियो देख रहे हैं वह 4K में है और 60fps है और linear mode में है तो इसका footage आप देख सकते हैं कैसा आ रहा है बहुत ही smooth है दोस्तों और मैं थोड़ा चल के दिखाता हूं आपको इसका stabilization कैसा है और अभी थोड़ा run कर रहा हूं तो अभी मैं run किया दोस्तों और आप लोग देख रहते हैं footage कैसा आ रहा है आप मेरे को comment section में बताएगा कि 5.3K 60fps में आपको कैसा लगा और 4K 60fps में कैसा लगा और 4K 30fps में आपको कैसा लगा कोई भी difference आप देख सकते हो क्या ओधोड़ा comment section में मेरे को बताएगा तो दोस्तों अभी जो camera का lens है वो wide angle में है दोस्तों और मैं 4K 60fps में suit कर रहा हूं तो आप देखके बता सकते हो कि यह वाला कैसा देख रहा है आपको पहले वाला जो था वह linear mode था linear mode usually हम लोग का क्या होता है कि phone में phone का जो camera रहता है वह linear mode में हमेशा रहता है बट गोफ्रो और इंस्टा 360 यह सब जो action camera रहता है यहां पर आपका वाइड अंगल व्यू रहता है जो कि फीशाय व्यू भी बोलते हैं उसको तो थोड़ा सा कर्वी टाइप का होता है फूटेज तो यहां पर आपका वाइड अंगल है अभी तो इसका फूटेज कैसा आ रहा है मेरे को बताएगा कि दोस्तों अभी मैं जो सुट कर रहा हूं वो सुपर व्यू मोड में है और यह 4K 60fps में है तो इसका कैसा व्यू आ रहा है देखिएगा फूटेज और यह पूरा मैं गोप्रो का जो इन बिल्ट माइक्रोफॉन है उससे मैं यूज कर रहा हूं दोस्तों यह मैं दोस्तों 4K अभी 30fps में मैं दोड रहा हूं उपर और देखिए कैसा आ रहा है फूटेज और मैं उपर आ गया और आप देख सकते हो पूरा नीचे इसके बाद दोस्तों मैं कुछ कुछ सॉट्स लोगा और आपको दिखाऊंगा कैसा आ रहा है सॉट्स यह देखिए दोस्तों उपर का व्यू यहां से और यह वाइड अंगल में मैं सूट कर रहा हूं और मैं अभी यह नीचे उतर रहा हूं तो वीडियो का स्टेविलेशन कैसा है आप देख के बताएगा मेरे को यह है आप तर संसेट का फूटेज दोस्तों का यह दोस्तों आस्क्रीम का पया है कौंस आस्क्रीम बटर कर दो मेरे लिए क्या का रहे हो कौन सा प्लेवर बटर पेकन इंडिया में बटर स्काच विलता है यह बटर पेकन वह उते हैं अलग टाइप के लग रहा है अच्छा लग रहा है मीठा होने से दोस्तों मेरे को बिल्कुल अच्छा नहीं लगता है यहां पर देखिए दोस्तों लाइटिंग अच्छा है कर दोस्तों लाइब कर दोस्तों लाइब कर देखिए रहा है